नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Exam Book चैनल में। दोस्तों, इस वीडियो में आपको बताऊंगा यूपी एएसआई के लिए जो पोस्ट प्रेफरेंस जो फिल करी जा रही है फॉर्म में, वो क्या आपको कौन सी पोस्ट प्रेफरेंस जो है वो पहले भरनी है और क्या चीज़ है, क्या चीज़ों को आपको ध्यान में रखना है, ये सारी चीज़ें मैं आपको इसमें डिटेल में आपको बताने वाला हूँ। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप देख लीजिए, ये पांच जो है आपकी जॉब्स के लिए जो नोटिफिकेशन आया यूपी एएसआई में, उसके लिए ये पांच चीज़ें हैं। यूपी एसआई गोपनीय, जिसको कि गोपनीय सहायक कॉन्फिडेंशियल असिस्टेंट बोलते हैं। यूपीएसआई जो है विजिलेंस में भी है, यूपीएसआई लेखा लिपिक और यूपीएसआई विजिलेंस। क्या क्या चीज़ें हैं, कितनी कितनी पोस्ट हैं, ये सबसे पहले देखते हैं। देखिए, इसमें जब आप फॉर्म भर रहे होंगे तो उसमें आपको इस तरीके से आएगा कि हाँ भाई इसमें आप पोस्ट प्रेफरेंस को भरिए। तो इसमें है SI confidential, SI confidential vigilance, ASI ministerial, ASI accounts और एएसआई एएसआईएम आपका विजिलेंस। ठीक, अब इसमें आ, हम लोग एक एक करके देखेंगे कि किसमें ज़्यादा। सबसे पहले हम देख लेते हैं कि जॉब्स मतलब नंबर ऑफ पोस्ट कितनी कितनी है। तो देखिए, इसमें आप अगर देखेंगे कि उप, पुलिस उपनिरीक्षक, ठीक, याद रखिएगा कि इसमें पूरे के पूरे जितनी भी पोस्ट हैं इसमें पुलिस उपनिरीक्षक गोपनीय और सतर्कता विजिलेंस और आपका गोपनीय सहायक जो है उत्तर प्रदेश पुलिस, इन दोनों में ही डबल स्टार लगाने को मिलते हैं। बाकी कोई भी इनमें से जितनी भी जॉब्स हैं उनमें आप डबल स्टार नहीं लगा सकते। तो देखिए, इसमें गोपनीय सहायक जो उत्तर प्रदेश पुलिस वाला है उसमें दो सौ पचानवे पोस्ट हैं और सतर्कता विजिलेंस, देखिए याद रखिएगा उत्तर प्रदेश पुलिस पूरी एक है, ठीक, उसमें डिफरेंट डिफरेंट डिपार्टमेंट्स हैं। जैसे विजिलेंस भी एक उत्तर प्रदेश पुलिस का ही डिपार्टमेंट है, ठीक, इसीलिए विजिलेंस के लिए अलग से ये लोग जो है वैकेंसीज क्रिएट करते हैं। तो आप देखेंगे सतर्कता में मात्र बत्तीस सीटें हैं, सिर्फ बत्तीस सीटें आपकी हैं सतर्कता में। और यहाँ पर आपकी जो है उत्तर प्रदेश पुलिस, जिसको कि हम यूपी जो है गोपनीय सहायक बोलते हैं, उसमें दो सौ पचानवे पोस्ट हैं। उसके बाद आपका लिपिक के लिए पुलिस सहायक उपनिरीक्षक लिपिक के लिए आपका 624 पोस्ट हैं, 624 पोस्ट हैं और माँ आपकी सतर्कता के लिए मात्र 20 पोस्ट हैं। फिर है आपका पुलिस पुलिस सहायक उपनिरीक्षक लेखा के लिए, लेखा के लिए तीन सौ अट्ठावन अट्ठावन सीट है और सतर्कता सतर्कता के लिए कोई भी सीट नहीं है। अब इसमें एक एक चीज करके देखना। देखिए, सबसे पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपको अगर आपको स्टेनो नहीं आती तो आप याद रखिएगा ये वाली पोस्ट आपके लिए नहीं है। और अगर आपको स्टेनो भी नहीं आती है और आपके पास ग्रेजुएशन में कॉमर्स भी नहीं थी तो आपके पास ये ये पोस्ट भी आपके लिए नहीं है। तो बचती आपके लिए सिंपल है ये वाली पोस्ट, ठीक है, सिंपल ये ये पोस्ट बचती है। तो इसमें आप प्रेफरेंस अपना भर दो, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। लेकिन अब जैसे आपको प्रेफरेंस तो भाई उपनिरीक्षक गोपनीय सहायक में भी भरनी पड़ेगी, ठीक, तो आप क्या करोगे इसमें, दे, जैसे देखिए सबसे पहले क्या करेंगे कि जो मैं उनके पहले उनको बता देता हूं जिनको कि आपका जिनके पास कॉमर्स नहीं है ग्रेजुएशन में, और दूसरा जिनके पास जिनको आपका जो स्टेनो है वो भी नहीं आती। तो आप क्या करेंगे, सबसे पहले भरेंगे आप एएसआई मिनिस्ट्रियल पहले नंबर पे, दूसरे नंबर पे विजिलेंस, क्योंकि देखिए उनको नहीं पता कि आपको स्टेनो नहीं आती है, क्या पता आप स्टेनो सीख सीख लो छह महीने में, क्योंकि इसका स्किल टेस्ट तो अगले साल होगा जाके। तो पहले नंबर पे आप एएसआई मिनिस्ट्रियल भरेंगे, दूसरे पे आप एएसआईएम विजिलेंस भरेंगे, तीसरे पे आप एसआई कॉन्फिडेंशियल भरेंगे और चौथे पे आप एसआई कॉन्फिडेंशियल विजिलेंस भरेंगे। और ओनली फॉर कॉमर्स स्टूडेंट है तो इसको आप नहीं भरेंगे, याद रखिएगा। अगर भरने को आता है तो आप इसको लास्ट में डालेंगे और नहीं आता है आपको भरने को तो आप इसको नहीं फिल करेंगे, ठीक ठीक है। चलिए अब जिसको स्टेनो आता है वो कैसे भरेगा, तो याद रखिएगा, देखिए गोपनीय सहायक की नौकरी ना बहुत अच्छी मानी जाती है, ठीक। आप विश्वास नहीं करेंगे, गोपनीय देखो एक तो एक तो ग्रेड पे बढ़ा हुआ है, दूसरा भाई स्टार बढ़े हुए हैं, दो स्टार लगाता है गोपनीय सहायक एसआई कॉन्फिडेंशियल जो है, तो आप कैसे फिर भरेंगे, तो याद रखिएगा देखिए नंबर ऑफ पोस्ट भी आपको देख के चलना है। तो अगर आपको स्टेनो बहुत अच्छी आती है, मतलब आपको पता है कि स्टेनो में तो फाड़ दूंगा मैं पूरा, तो आप पहले नंबर पे एसआई कॉन्फिडेंशियल भरेंगे, दूसरे पे विजिलेंस भरेंगे। चाहे पोस्ट कम है लेकिन सिलेक्शन के चांसेस ज्यादा है वहां पे, क्योंकि स्टेनो बहुत कम बच्चों को आती है। आप विश्वास करिए पोस्ट छूट जाती है इसमें से, मतलब खाली छूट जाती है, उसमें बच्चे भर ही नहीं पाते। उसके बाद आप तीसरे भरेंगे एसआई मिनिस्ट्रियल और एएसआई मिनिस्ट्रियल, और फिर चौथे भरेंगे एएसआईएम विजिलेंस, ठीक है। अब मैं उन बच्चों को ले रहा हूं जिनके पास कॉमर्स भी है, जिनको स्टेनो भी आती है, जिन मतलब वो जिनको सब कुछ आता है। तो याद रखिएगा आप सबसे पहले नंबर पर भरेंगे एसआई कॉन्फिडेंशियल। अगर आपको स्टेनो बहुत अच्छी आती है, अगर आपको स्टेनो हल्की फुल्की आती है तो आप एएसआई अकाउंट में भर दीजिए, क्योंकि इसमें कंपटीशन ना मात्र का, कॉमर्स से ग्रेजुएट बहुत कम लोग करते हैं। ठीक, जब से बीएससी बहुत ही सिंपल हलवा हो गई है तब से सब बीएससी में जा रहे हैं। तो आप ओनली जो कॉमर्स के लिए, अगर आपके पास कॉमर्स है ग्रेजुएशन में, तो आप सबसे पहले नंबर पे एएसआई अकाउंट्स भरेंगे, ठीक। दूसरे नंबर पे आप एसआई कॉन्फिडेंशियल भरेंगे, ठीक। और तीसरे नंबर पे आप जो है, अगर आपको स्टेनो आती है तो आप दूसरे नंबर पे एसआई कॉन्फिडेंशियल भरेंगे। अगर आपको स्टेनो नहीं आती तो आप दूसरे नंबर पे एएसआई मिनिस्ट्रियल भरेंगे, ठीक। और उसके बाद तीसरे नंबर पे आप एसआई कॉन्फिडेंशियल भर दिए और विजिलेंस वगैरह को आप नीचे डाल सकते हैं, क्योंकि देखिए विजिलेंस में क्या है ना, इसमें सीट बहुत कम है। आप खुद देखिए, ये देखिए कोई सीट होती है बीस सीटें आपकी लिपिक में है, कोई मतलब बनता है, ठीक। लेकिन जिसको अब भाई देखिए जिसके पास ना तो स्टेनो आता है ना उसके पास कॉमर्स है, तो उसके लिए तो मजबूरी है भाई, वो पहले नंबर पे ये भर दे, दूसरे नंबर पे ये भर दे। और अगर आपको मान लीजिए अगर आपको स्टेनो बहुत अच्छी आती है तो याद रखिएगा कि गोपनीय सहायक पहले नंबर पर भरना, क्योंकि सिलेक्शन के चांसेस इसमें ज़्यादा होते हैं, ठीक। क्योंकि स्टेनो बहुत कम बच्चों को आती है और आती भी है तो आना और स्पीड निकालना में बहुत अंतर, बहुत बड़ा अंतर होता है। देखिए इसका रिटर्न जो है उतना टफ नहीं आता, इतना ध्यान रख लेना आप। इसका जो भी कुछ है वो स्किल टेस्ट है, अगर आपने स्किल निकाल लिया तो आप समझ लीजिए ना इसमें फिजिकल है कोई, ना दौड़ लगानी है, ना कुछ भी नहीं है ऐसा स्पेशल। तो इसीलिए उन लोगों के लिए बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है जो कि मतलब आपका यूपीएसआई में फॉर्म नहीं भर पा रहे हैं या अंडर हाइट हैं या आपका उनको जो है थोड़ा सा तैयारी नहीं है, तो आप इसमें कर सकते हैं। बहुत अच्छी चीज़ है ये, ठीक। ज़िंदगी में जो लोग दरोगा बन जाते हैं अच्छी बात है, सौ में से आपका सत्तर जो सब इंस्पेक्टर्स होते हैं वो बाद में जाके फील्ड में जाके बहुत परेशान रहते हैं, क्योंकि देखिए हर मतलब फील्ड वर्क हर एक के लिए नहीं बना होता है, ठीक। फील्ड वर्क जो है हर एक के लिए नहीं बनता, किसी न किसी को तो ऑफिस वर्क भी करना होता है और ऑफिस वर्क भी उतना ही जरूरी है जितना फील्ड वर्क जरूरी है, ठीक। तो आप लोग ये है पूरा ऑफिस वर्क, इसमें आपको लाइफ में कभी भी आपकी ड्यूटी ऐसा नहीं है कि चौराहे पे लगा दी जा रही है या फिर रात में आप ठंड में घूम रहे हैं, गर्मी में, जून में गर्मी में चौराहे पे खड़े हुए हैं, ऐसा नहीं है इसमें ओनली। और खासकर उपनिरीक्षक गोपनीय सहायक जो होता है वो तो बिल्कुल आपका जो है अफसर के पास रहता है, मतलब ऐसा समझ लीजिए उसका पर्सनल असिस्टेंट जो होता है, या फिर जैसे देखिए डीआईजी एंड अब डीआईजी और उससे ऊपर के जितने भी पद होते हैं पुलिस में उस सबको गोपनीय सहायक दिया जाता है, ठीक। उनका जितना भी चिट्ठी पत्री वगैरह जो भेजना है, जो मतलब जितने भी आपके जो हैं ऑफिशियल डीआईजी के जो काम होंगे वो सारे के सारे वो चीज़ देखेगा, डीआईजी, आईजी, एडीजी, डीजी, डीजीपी, तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो लोग देखते हैं। तो ये आपका है, ये प्रेफरेंस मैंने आपको बता दी है। अब जैसे मान लीजिए, अब जैसे A S I M, A S I M ये है आपका विजिलेंस है, ये भी अच्छी पोस्ट है। देखिए विजिलेंस डिपार्टमेंट अपने आप में बहुत अच्छा डिपार्टमेंट है। मैं जल्दी से जल्दी मैं एक वीडियो लेकर आऊँगा कि विजिलेंस काम क्या करता है, सतर्कता का क्या मतलब होता है, ठीक। तो ये मैं डिटेल में एक वीडियो लाने वाला हूँ कि उप निरीक्षक जो है विजिलेंस में क्या काम करता है और क्या आप सब इंस्पेक्टर सिविल पुलिस के बनने के बाद विजिलेंस में जा सकते हैं कि नहीं जा सकते, ये सारी चीज़ें मैं आपको डिटेल में इसमें लाना, ला सकता, लाना, लाऊंगा मैं आपको, ठीक है। तो इस तरीके से आप इसकी चॉइस पूरी भर लीजिए, बहुत ही नॉर्मल तरीके से है। मैंने बताया। सबसे पहले अगर आपको स्टेनो आती है, बहुत अच्छे से आती है, तो आप एसआई कॉन्फिडेंशियल, एसआई विजिलेंस को एक दो नंबर पर भर देना। अगर आपको, आपके पास कॉमर्स है तो आप एएसआई अकाउंट को भरना है पहले नंबर पे। और अगर आपके पास आ, मतलब आ, दोनों में से कुछ भी नहीं है, ना कॉमर्स है ना आपको स्टेनो आती है, तो आपके पास एएसआई मिनिस्ट्रियल और एएसआईएम विजिलेंस बच जाता है, तो आप उनको भर दीजिए, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, ठीक। और कुछ लोग जिनके पास सब कुछ है, कॉमर्स भी है और आपके पास स्टेनो भी आती है, अच्छी आती है स्टेनो, तो आप क्या करेंगे, अगर आप जो है सबसे पहले एसआई कॉन्फिडेंशियल भरेंगे, उसके बाद एएसआई अकाउंट भरेंगे, उसके बाद एएसआई मिनिस्ट्रियल भरेंगे, फिर एसआई कॉन्फिडेंशियल विजिलेंस के दोनों पद भर देंगे। क्योंकि विजिलेंस में देखिए पद हैं कम, इसलिए फाइट वहाँ ज़्यादा होगी, तो थोड़ा सोच समझ के भरना। सिलेक्शन अगर आपने इसमें रिटर्न क्लियर करके, मतलब रिटर्न क्लियर तो हो ही जाता है, अगर इसमें आपने स्किल निकाल लिया तो आप सौ प्रतिशत सेलेक्ट हो गए। क्यों? कोई फिजिकल नहीं है, कोई हाइट का चक्कर नहीं है, हाइट का है मतलब एक सिविल पुलिस से तो बहुत ही कम हाइट मांगी जा रही है इसमें, ठीक है दोस्तों। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, अपना सपोर्ट जरूर दिखाएं। डिस्क्रिप्शन में Telegram लिंक है, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। धन्यवाद।